रूस के मौसको में 17 से 20 नवंबर तक अंतराश्ट्र ग्रैप्लिंग प्रत्योगिता का आयोजन होने जा रहा है, जिसमें हिवाचर प्रदेश पहली बार भाग लेगा, हिवाचर प्रदेश के तेरा बच्चोे इस प्रतियोगिता में भाग लेगे, राश्ट्र सर पर प्रद प्रतिभागी मौस्को के लिए रवाना होंगे जिनके साथ दो कोच भी इसमें शामिल होंगे इसके अंतरगत पांच कैटिगरी आयोचित होंगी जिसमें प्रतिभागी अपनी प्रतिभाग का जोहर दिखाएंगे और दो इनके साथ इनके कोचिज वहां पे जा रहे हैं कितनी केटेगरी इसमें फाइफ केटेगरी होगी एक अंडर 11 अंडर 13 अंडर 15 अंडर 17 और अंडर 20 इंटरनेशनल में ग्रैपलिंग में हिमाचल प्रतिश पहली बार पार्टिस्पेंट कर रहा है क्योंकि यह जो गेम ह यहां पे हिमाचल में अभी स्टार्ट हुए यह तीन साल अभी शुरू हुआ है इस गेम को और मातर तीन वर्ष के कारेकाल में जो समय हमारा बीता है इन बच्चों ने इतना बढ़िया परफॉर्म किया है पार्टिस्पेंट में नेशनल लेवल पे यह सारी जो बच्चे ह यह नेशनल विनर है नेशनल का मेडल जिनोंने विन किया है वही बच्चे जो है इंटरनेशनल टीम के लिए स्लेक्ट हुए है जो मौसकों में होने जा रही है रैप्लिंग टूर्नौमेंट्स तारह से 20 तर यह वही बच्चे हैं जिनोंने यहां पे नेशनल अपना जेसे हैं यह सभी इंटरनेशनल गेम जो वहां पे ग्रैप्लिंग का टूर्ना मेंट होने जा रहा मौसकों में उसमें सब भाग लेंगे सबसे छोटी उमर के हिमाचल से हमारे दो बच्चे हैं चिंतरनतन काल्टा और एक एलन काल्टा जी और एक यूवरा चोहां दो बच् जो टीम है उसमें भी यह सबसे कम उमर के बच्चे हैं जो अपने कैटेगरी में सबसे कम उमर में खेलेंगे यह 10 साल के अंडर 11 जो कैटेगरेज़े उसमें यह खेलेंगे